Hello friends, welcome to my channel Make Law Easy. Friends, आज हम डिस्कस करने वाले हैं law of tort में एक और topic that is act of God. और ये जो Act of God टॉपिक है, ये आपका जो भी डिफेंसेस अवेलेबल होते हैं law of Tort में, उसी के अंडर आपका ये आता है। इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया था वो बनाया था वॉलंटरी नॉन फिट इंजीरिया का, जो कि एक तरीके से डिफेंस की तरह यूज़ कर सकता है डिफेंडेंट, ठीक है ना। डिफेंडेंट मतलब उसको एक डिफेंस की तरह यूज़ कर सकता है अगर उस पर कोई क्लेम करता है तो। तो चलिए इस ये जो वीडियो है Act of God, ये आपको बताएगा कि किस तरीके से आपको एग्ज़ाम में इस टॉपिक को आप लिख सकते हैं। तो ये शॉर्ट टॉपिक है, तो आप पूरा वीडियो देखिएगा ताकि आपको उसको समझ में आ जाए। तो चलिए बात करते हैं Act of God. तो Act of God जो होता है वो आपका बेसिकली किसी भी तरीके का एक्ट होता है जो कि नेचुरली एग्जिस्ट कर रहा है और जिस पे किसी भी पर्सन का कोई कंट्रोल नहीं होता है। तो जब किसी भी पर्सन का कोई कंट्रोल नहीं होता है तो उसको क्या है, वो एक तरीके से अपने आप नेचुरली हो रहा है। तो इसको हम डिस्कस कर लेते हैं point by point. It means operation of natural forces which are so unexpected that no human forces और skills could reasonably be expected to anticipate it. तो बेसिकली Act of God क्या होता है, नेचुरल फोर्सेस का ऑपरेशन, मतलब नेचुरल फोर्सेस जो भी आपके नेचर में जो भी फोर्स एग्जिस्ट करती है, चाहे वो एयर की है, चाहे वाटर की है, चाहे किसी भी चीज़ की है, जो नेचुरली एग्जिस्ट कर रही है, वो सारी फोर्सेस, उनका ऑपरेशन मतलब वो किस तरीके से अपना काम कर रही हैं। और ये सारी ये ये जो भी नेचुरल फोर्सेस का ऑपरेशन हो रहा है ये इतना अनएक्सपेक्टेड है, मतलब इसको आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि अब ये होने वाला है। ये ऑटोमेटिकली या हम कह सकते हैं कभी भी अपने आप हो, सडनली भी हो सकती हैं। तो इस पर किसी भी तरीके की जो ह्यूमन है, ह्यूमन की जो भी उसकी, चाहे उसकी स्किल्स है, चाहे उसकी जो भी इंटेलिजेंस वगैरह है, चाहे उसकी खुद की जो फोर्स है, उसको यूज़ करके कोई भी ह्यूमन जो है उनको आपका बहुत ज़्यादा पता नहीं लगा सकता। एक आइडिया ज़रूर लगा सकते हैं, बट क्लियर कट बिल्कुल बोलते हैं ना कि आइडेंटिफाई करना कि भाई हाँ अब ये होने वाला है, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। अब सेकेंड पॉइंट हम बात करते हैं, according to Salmond act of God includes those acts which are which a man can not avoid even by taking reasonable care. तो जो सैलमन थे उन्होंने Act of God क्या कहा कि Act of God में वो सारे एक्ट्स इंक्लूड होते हैं जिसको कोई भी पर्सन जो है वो चाहे कितनी भी केयर कर ले, मतलब चाहे कितनी भी सावधानी बरत ले, पर उनको अवॉइड नहीं कर सकता। Such accidents are the result of natural forces and are not connected with the agency of man. तो ये जो आपके एक्सीडेंट्स होते हैं वो बेसिकली किसका रिजल्ट होते हैं आपका, वो आपका रिजल्ट होते हैं नेचुरल फोर्सेस का, ठीक है ना। मतलब जो नेचर में जो फोर्सेस काम कर रही हैं उनकी वजह से एक्सीडेंट्स हो रहे हैं। और इसका किसी भी तरीके की जो मैन की, मतलब मैं पर्सन है उनसे उसका रिलेशन नहीं होता है, या हम कह सकते हैं उनका उस पर कोई कंट्रोल नहीं होता है। अब हम बात करें essential elements of this defence. अगर इस डिफेंस के एसेंशियल एलिमेंट्स की हम बात करें तो क्या होता है कि the defence of act of God can be taken under following conditions. अगर हम बात करें कि जो Act of God है उसका डिफेंस डिफेंडेंट किस कंडीशन में ले सकता है, तो वो कंडीशन है आपकी there must be operation of natural forces. सबसे पहले कि जो भी इंसिडेंट हुआ है, जो भी एक्सीडेंट हुआ है, जो भी इंजरी हुई है, वो आपका नेचुरल फोर्सेस के ऑपरेशन, मतलब नेचुरल फोर्सेस के जो उनका नेचुरल फोर्सेस जो एग्जिस्ट कर रही है उनकी वजह से हुआ हो। Second is the incident must be extraordinary. जो भी इंसिडेंट हुआ है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होना चाहिए। Third one is the incident must not be of nature that can be anticipated और रीजनेबली गार्डेड। मतलब ये जो भी इंसिडेंट हुआ है, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसिडेंट हुआ है, वो इस तरीके का होना चाहिए, उसका नेचर ऐसा होना चाहिए कि जिसको मतलब किसी भी तरीके से रोका ना जा सके या प्रोटेक्ट ना किया जा सके, ठीक है, या जिसका अनुमान आपका लगाया जा सके। मतलब अगर मान लीजिए उसको आ, मतलब अगर किसी भी तरीके से आप उसे अवॉइड कर सकते हैं या आपका उसको किसी भी तरीके से उसका आइडिया उसका पता लगा सकते हैं कि भाई हाँ ये इंसिडेंट होने वाला है, तो आप Act of God जो है उसका डिफेंस नहीं ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसके कुछ एग्जाम्पल्स पढ़ लेते हैं हम। A violent mob looted a truck of defendant while it was carrying the goods of defendant. एक वायलेंट मॉब मतलब बहुत बोलते नहीं है वायलेंट भीड़ जो थी उसने क्या करा कि जो डिफेंडेंट है जब वो अपने ट्रक में कुछ सामान अपना लेके जा रहा था तो उसको लूट लिया। Here in this case the defendant was not liable to take the defence of act of God. यहाँ क्या था, लूट किसने करी थी, आपका वायलेंट मॉब ने, मतलब जो भीड़ थी उसने मतलब उसके जो भी लूटपाट करी थी वो वायलेंट मॉब ने किया था, मतलब जो भीड़ भाड़ थी उसने किया था। फाइन। तो यहाँ पर वो जो है वो आपका जो Act of God है उसका डिफेंस नहीं ले सकता डिफेंडेंट। क्यों? क्योंकि यहाँ पर किसी भी नेचुरल फोर्स की वजह से ये चीज़ें नहीं हुई हैं। अब दूसरे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, A and B were having adjoining lands. Once there was heavy rain due to which a lake is created in A's land and the rain continues for three four days. तो क्या हुआ, ए और बी जो है उनके आपस में एडजॉइनिंग लैंड से, मतलब बिल्कुल बगल बगल में एक दूसरे से की सीमा से सटे हुए लैंड थे उनके। एक बार क्या हुआ, बहुत ज़्यादा बारिश हुई जिसकी वजह से जो ए जो है उसके लैंड में क्या हुआ गया, एक लेक बन गई, मतलब एक झील सी बन गई। अब ये जो बारिश थी वो तीन चार दिन तक चलती रही। फिर उसके बाद में क्या हुआ कि कुछ टाइम बाद में क्या हुआ कि वो जो water overflowed from the lake and destroy the crops of B. यहाँ पर क्या है कि जो लेक बन गई थी ए के लैंड में उसमें ओवरफ्लो हो गया, मतलब पानी इतना, क्योंकि बारिश लगातार हो रही थी तो पानी इतना ज़्यादा भर गया कि वो ओवरफ्लो होके कहाँ चला गया, जो बी था उसके लैंड में चले गया और उसमें जो भी क्रॉप्स वगैरह लगी थी उनको डिस्ट्रॉय कर दिया। Here A is liable to take the defence of act of God. यहाँ जो ए है वो आपका लाइबल है कि वो आपका Act of God जो है उसका डिफेंस ले सकता है। कैसे ले सकता है Act of God का डिफेंस? क्यों? क्योंकि ये जो भी हुआ है वो नेचुरल फोर्सेस की वजह से हुआ है, हैवी रेनफॉल की वजह से हुआ है और उस पर उसका कोई भी कंट्रोल नहीं था। तो फ्रेंड्स, हमारा ये जो टॉपिक है Act of God की बहुत शॉर्ट टॉपिक था। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा और आपके एग्जाम में आपको लिखने में भी हेल्प मिलेगी। तो प्लीज़ अगर आपको समझ में आया हो और अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।